Badabazar के टीएमसी नेता को Bihar से किया गया गिरफ्तार। कोलकाता के वार्ड नंबर 42 के एक प्रमुख टीएमसी नेता अशोक ओझा को बक्सर, Bihar में हाथी के दांतों के अवैध तस्करी के आरोप में हिरासत में लिया गया। Badabazar क्षेत्र के इस प्रभावशाली नेता पर वन्य जीव तस्करी में शामिल होने का आरोप है, जिसने स्थानीय राजनीति में खलबली सी मचा दी है। गिरफ्तारी के दौरान पुलिस ने उनके पास से लगभग 45 किलोग्राम हाथी के दांत बरामद किए हैं। यह कार्रवाई एक विशेष जाँच दल द्वारा किया गया था, जो लंबे समय से इस गतिविधि पर नजर रखे हुए थे। सूत्रों के अनुसार वार्ड नंबर 42 के काउंसिलर महेश शर्मा से भी इस मामले में जल्द पूछताछ की जा सकती है। Badabazar के कद्दावर नेता जो Bihar से हिरासत में लिए गए हैं, इसके बाद ही कोलकाता की राजनीति गर्म हो गई है। Badabazar के रहने वाले इस नेता Bihar में क्या कर रहे थे, Bihar से उनका क्या संपर्क है और Bihar पे वो हाथी तस्करी करने क्यों गए और उस पैसा से वो क्या करते थे, क्या ये उनका पहला तस्करी था या इससे पहले भी वो तस्करी कर चुके हैं, ऐसे बहुत सारे सवाल अभी खड़े हो रहे हैं। हालाँकि कोलकाता की राजनीति एक गर्माहट रूप ले रही है, क्योंकि टीएमसी से जुड़े हुए हैं ओझा और उसके साथ साथ वहां के काउंसिलर के भी पूछताछ करने की आशंका जताई जा रही है। ये घटना आते ही कोलकाता में लगभग हर जगह काउंसिलर को लेके भी बातचीत शुरू हो गई है और उनके साथ साथ यह घटना वन जीवन संरक्षण से जुड़ी कई बड़े सवाल खड़े कर रहे हैं। पुलिस का कहना है कि इस मामले में जांच होगी और जो भी लोग शामिल है उसे कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी। क्या काउंसिलर भी इसमें शामिल है, ये एक बड़ा सवाल खड़ा होता है, क्योंकि वो काउंसिलर के बहुत ही करीबी थे। साथ ही वो हिंदी सेल के एक महत्वपूर्ण कार्यकर्ता के रूप में भी जाने जाते थे और पश्चिम बंगाल के कोलकाता में उनका काफ़ी प्रभाव था। बड़े-बड़े नेताओं के साथ भी उन्हें देखा जा रहा था।
जो है वो बयालीस वार्ड trinamoolcongress का अध्यक्ष है और काफ़ी दिनों से अध्यक्ष है। और जिस नेता ने बनाया उसको, वो जो यहाँ के सांसद हैं सुदीप बंदोपाध्याय, सुदीप बंदोपाध्याय खुद ही पहले जेल में गए हुए हैं। और ये अशोक जो है, ये कोई ज़रूरी नहीं कि अशोक ओझा जो है ये पहली बार पकड़ा है, ये ये काम किया है, ये काम बहुत पहले से करता होगा ना, क्योंकि देखिए हाथी को मारना, हाथी जिसके पास है वो गवर्नमेंट के पास उसका सब खबर होता है। और हाथी मारा है, हाथी उसको मारने के बाद उसका जो वो ये है, क्या बोलते हैं, उसका दांत जो है, शायद हम लोग तो ये सब जानते नहीं हैं, लेकिन जो सुनने में आया कि करोड़ रुपया में बिक्री होता है, शायद चालीस किलो के लगभग था। तो इसका मतलब वो पैसा जो है इसके पहले से वो करते आ रहा है। उस वो आप अगर उठा के देखोगे तो वो, आ, वो अवैध निर्माण या बहुत सारा ऐसा काम है जो अशोक ओझा के साथ जुड़ा हुआ है Badabazar में। तो वो उसको लोग इसलिए रखे उसको कि वो पैसा उठाएगा और सांसद, विधायक, पार्षद जो भी हैं उससे जिसका लेन देन है सबको पैसा देगा। नहीं, ये मैं जोड़ा साहू के विधायक हम साथ में रहते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। जोड़ा साहब के विधायक जो भी, चूंकि वो पार्टी प्रेसिडेंट हैं तो इसलिए हम कहीं विवेक गुप्ता का बचाव नहीं कर रहे हैं, लेकिन पार्टी प्रेसिडेंट है उस ब्लॉक का और उस ब्लॉक में तीस चालीस साल बाद जो है इस बार टीएमसी trinamoolcongress वहाँ जीती है। वो चाहे जोर जबरदस्ती जीती हो या जैसे भी जीती हो, वहाँ वोट कैप्चर करके जीती हो, जैसे भी जीती हो, लेकिन वहाँ उस समय वो अध्यक्ष था वहाँ पर अशोक ओझा और विधायक थे ये विवेक गुप्ता, सांसद थे सुदीप बंदोपाध्याय। सुदीप बंदोपाध्याय ने ही उसको अध्यक्ष बनाया क्योंकि उत्तर कलकत्ता के अध्यक्ष हैं वो, तो वो सांसद का नज़दीकी है, विधायक का नज़दीकी है, पार्षद का नज़दीकी है और तमाम बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे लोग ऐसे नेता हैं जो अशोक ओझा जिनको अपने पैसा के बल पे ये सब काम करके खरीद के रखा था और जहाँ जब वो बुलाता था वहाँ पे वो नेता हाजिर होते थे।
तृणमूल का यही कल्चर है। अगर तृणमूल के ऊपर सतह के लोग अगर रिश्वतखोरी घोटाला में रहेंगे तो उनके बाकी जितने लोग जो हैं, जितने नवरत्न सब हैं, और उस पर से अगर विधायक का खास हो तो शक्ति और बढ़ जाती है। तो हाथी का दांत तो कहते हैं ना, दिखाने को एक खाने को एक। तो चलिए, तो हाथी के दांत के साथ पकड़ा गया। ये अभी हाथी के दांत के साथ पकड़ा रहा। जितना भी देखिएगा इलीगल कारोबार, ये जितने घोटाले हैं इनके नेतागण से उनको अनुप्राणित हुआ है। अगर कोई कोयला घोटाला कर रहा है, कोई सोना घोटाला कर रहा है, तो हाथी के दांत का कर रहा है। तो गनीमत की पकड़ा गया तो जाने गया। ऐसे और बहुत सारे लोग हैं जो हाथी का दांत दिखा नहीं पा रहे हैं, हाथी का दांत रखे हैं। तो ये तृणमूल का कल्चर है, वो काम वो कर रहे हैं, उससे अलग नहीं हो पाएंगे। जल्दी से माल कमाने के लिए, असल में नेता माने त्याग तो रहा नहीं, कैसे भोग करेंगे, कैसे माल कमाएंगे, यही शिक्षा मिली है। तो जैसे तैसे करना होगा, उससे गैरकानूनी काम करना होगा, करेंगे। कोई सोना एक्सपोर्ट इंपोर्ट करता है, कोई हाथी का दांत कर रहा।